सो, क्या बोलती पब्लिक, क्या हलचल, welcome back once again in another video of Apex Legend mobile. और इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूँ Custom Layout के बारे में। Custom Layout के हर एक बटन के बारे में मैं बात करने वाला हूँ यहाँ पर इन डिटेल में, ताकि आपको समझेगा कि कौन से बटन किसके लिए यूज होते हैं। ओके, तो यहाँ पर आप देख सकते हो मेरा ऑलरेडी फाइव फिंगर सेटअप है यहाँ पर, लेकिन मैं आपको बेसिक से बताऊंगा कि कौन से बटन किसके लिए यूज होते हैं। ओके, तो लेट्स गेट स्टार्टेड। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको Custom Layout को सेट करने के लिए यहाँ पर आपको सेटिंग्स में जाना पड़ेगा। जहाँ पर आप मैंने सेटिंग्स पर गया, लाइक यहाँ पर सेटिंग्स पर आने के बाद आपको यहाँ पर देखेगा कंट्रोल्स ऑप्शन है। कंट्रोल्स ऑप्शन में आपको यहाँ पर देखेगा, यहाँ पर कस्टम लेआउट्स का ऑप्शन दिखाएगा, दो कंट्रोल इंटरफेस दिखाएगा, यहाँ पर कंट्रोल इंटरफेस वन और कंट्रोल इंटरफेस टू। यहाँ पर कोई भी आप सेट कर सकते हो। ओके, तो मैंने यहाँ पर कंट्रोल इंटरफेस वन पर मैंने सिलेक्ट करके रखा है और Custom Layout पर क्लिक कर देना। ओके, तो राइट now यहाँ पर मेरा आपको देख सकते हो, यहाँ पर मेरा फाइव फिंगर सेटअप है। ओके, तो यहाँ पर सबसे बेस्ट थिंग है कि यहाँ पर तीन लेआउट ऑप्शन ऑलरेडी दिए हुए। ओके, तो यहाँ पर मैं ऊपर लेआउट पर क्लिक करता हूँ। लेआउट पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर देख सकते हो तीन ऑप्शन है। तो मेरा फर्स्ट पर मेरा फाइव फिंगर सेटअप है ऑलरेडी, तो मैं बेसिक में जाता हूँ आपको, जो कि सेकंड में जाता हूँ, तो सेकंड में आऊँगा तो यहाँ पर सेकंड में एकदम बेसिक ऑप्शन दिखेगा यहाँ पर। ओके, जो कि ऑलरेडी ओरिजिनल रहता है। ओके, तो गाइस यहाँ पर मैं आपको सारे बटन्स एक्सप्लेन करता हूँ जो कि आपको लेआउट सेट करने में हेल्प करेंगे। तो आगे बढ़ने से पहले एक चीज बोलूंगा कि Apex Legends mobile के हर एक कैरेक्टर के तीन एबिलिटीज होते हैं, पैसिव, टैक्टिकल और अल्टीमेट एबिलिटी। पैसिव के लिए कोई बटन नहीं है, लेकिन टैक्टिकल और अल्टीमेट एबिलिटी के लिए अलग अलग डेडिकेटेड बटन है। तो यहाँ पर मैं सबसे राइट से चालू करता हूँ, जो कि आपको दिखेगा यहाँ पर मेरे स्क्रीन पर देखना। तो यहाँ पर सबसे राइट में दिखेगा वो है ये अल्टीमेट एबिलिटी, जो कि सबसे मेन पावर होती है कैरेक्टर की, उसका बटन है ये। उसके लेफ्ट में आपको दिखेगा यहाँ पर ये है कि टैक्टिकल एबिलिटी का बटन है। यहाँ पर आप देख रहे हो स्क्रीन पर, यहाँ पर टैक्टिकल एबिलिटी का बटन है ये पर। तो ये दो है एबिलिटी, ये दो एक्स्ट्रा आप बटन बोल सकते हो बीजीएमआई के कंपेयर में, जो कि मुझे एक्स्ट्रा लगे। बाकी कुछ डिफरेंस नहीं है, जो बाकी सब नॉर्मल बटन ही है, जो कि मैं अभी एक्सप्लेन करता हूँ। ओके, उसके बाद आते हैं यहाँ पर थोड़ा सा लेफ्ट हैंड साइड पर आता हूँ। यहाँ पर आपको दिखेगा टू एक्स फोर एक्स। ये basically two x four x जो कि दो मल्टीपल स्कोप ऑप्शंस रहते हैं। लाइक आपको बीजीएमआई में देखा रहेगा थ्री एक्स और सिक्स एक्स रहता है, तो उसमें आप कैसे like scope zoom in zoom out कर सकते हो। वैसे ही बेसिकली ये ऑप्शन है। यहाँ पर multiple option like two X four X का स्कोप आता है लाइक, तो ये वाला वो बटन है। ओके, तो ये चीज़ है। ओके, उसके बाद थोड़ा सा नीचे आता है, यहाँ पर आपको रेड रेड दिखेगा। ये रेड रेड क्या है पता है क्या? जैसे कि आपके बैग में आपने एक्स्ट्रा स्कोप कैरी किया है, लाइक टू एक्स कैरी किया है, थ्री एक्स कैरी किया है, एट एक्स स्नाइपर का स्कोप कैरी किया है, तो उसके लिए वो सिलेक्ट करने के लिए आपने ये बीजीएमआई में भी देखा रहेगा। तो ये मल्टीपल स्कोप ऑप्शन जो आपके बैग में रहते हैं उसके लिए ये बटन है। उसके राइट हैंड साइड में आपको ये बटन दिखेगा, ये स्कोप है, ये, ये तो नॉर्मल है, ये बटन ये आपको पता होगा। सो द नेक्स्ट थिंग यहाँ पर आपको बोलूँगा नीचे आने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हो ये वाला जो बटन है वो जंप का बटन है, और यही बटन आपको वॉल क्लाइंब करने के लिए भी यूज होता है, लाइक जंप करके वॉल क्लाइंब करने के लिए।
उसके बाद उसके बाजू में है वो फायर का बटन है यहाँ पर, और उसके बाद यहाँ पर है इसके बाद वो भी और एक फायर का बटन है, लाइक ये वाला, ये हिप फायर का बटन है, लाइक इससे भी फायर होता है लेकिन ये सिर्फ और सिर्फ हिप फायर का बटन है। उसके बाद बॉटम में आने के बाद यहाँ पर एक बटन है, ये फिलहाल इसको इग्नोर करो क्योंकि ये गेम में दिखता नहीं है। उसके बाजू में ये वाला बटन आप देख सकते हो, ये वाला बटन क्राउच का है, लाइक आप क्राउच करते हो बैठते हो नीचे, और यही बटन आपको स्लाइड करने भी यूज होता है, लाइक स्लाइडिंग एंड ऑल के लिए। लाइक यहाँ पर स्लाइडिंग फीचर एडेड है, यहाँ पर आपको पता होगा यहाँ पर। उसके बाद यहाँ पर रिलोड का बटन है, यहाँ पर वो भी देख सकते हो। उसके ऊपर आते हैं थोड़ा, यहाँ पर आप देख सकते हो डोर ओपन क्लोज का बटन है, यहाँ पर ये जो बटन है ये डोर ओपन क्लोज का बटन है। और उसके ही पीछे आपको देखोगे यहाँ पर ये ग्रेनेड का बटन है, एक्चुअली मतलब लॉन्ग एंड शॉर्ट थ्रो का बटन है ये एक्चुअली ग्रेनेड का। ये वाला एक्चुअली थोड़ा पीछे था तो इसको मैंने ऊपर सेट कर लिया यहाँ पर अब भी फिलहाल। अब नीचे आते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हो, तो यहाँ पर सबसे नीचे आते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हो नीचे वाला सेक्शन में यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर ये वाला जो सेक्शन है वो हील का सेक्शन है। इससे आप हील सेक्शन ये सेट कर लो या हील है। और जो लेफ्ट वाला सेक्शन है यहाँ पर जैसे वैसे ही से ये वाला ग्रेनेड का सेक्शन है। ओके, तो ये ही ध्यान रखो, यहाँ पर किधर दिखाई नहीं देता ये कि ये कौन सा सेक्शन है। तो ये राइट वाला है वो हील का है और लेफ्ट वाला है वो नेट का सेक्शन है। उसके बाद ये, आ, ये दो गन्स के सेक्शन है और उस पर ऊपर रिवाइविंग का सेक्शन है यहाँ पर। ऐसे ही आप भी यहाँ पर लेफ्ट में देखोगे, यहाँ पर ये जो बटन है ये बैग और इन्वेंट्री का है, ये लाइक बैग ओपन करने का बटन है। और उसके ही लेफ्ट में एकदम लेफ्ट बॉटम में आपको एफ पी पी और टू पी पी का स्विच बटन दिखेगा। तो ये बटन है यहाँ पर और ये मूवमेंट का बटन है और ऊपर वैसे ही यहाँ पर आ, फायर का बटन और एक बटन दिया हुआ है। लाइक आप देख सकते हो यहाँ पर तीन फायर के बटन दिए हुए हैं यहाँ पर। ओके, सो ये चीज़ है। एंड ये वाला चीज़ है वो है इमोट का सेक्शन है। फिर ये वाला सेक्शन है वो आपका मतलब बॉक्स लाइक डेड बॉक्स जो रहते हैं, लाइक बॉक्स रहते हैं, बॉक्सेस रहते हैं एनिमीज के, उसका लूट का ऑप्शन है। और ये वाला फ्री लुक का ऑप्शन है और ये मार्किंग का ऑप्शन है। लाइक ये वाला बटन है ये मार्किंग का ऑप्शन है। उसके ऊपर यहाँ पर आपको दिखेगा ये है टीममेट्स का, आपका सबका नाम एंड ऑल, ये सारे टीममेट्स का। और यहाँ पर सब दिखाएगा आपको कि कितने स्क्वाड्स रिमेनिंग है and all and all. So ये चीज़ें आपके किल्स, कितने स्क्वाड रिमेनिंग है, रिमेनिंग है, कितने प्लेयर्स रिमेनिंग है, वो यहाँ सब डिटेल बताएगा। अब यहाँ पर जो है ये मिनी मैप का सेक्शन है, ये वाला मिनी मैप है, मतलब मैप का बटन है, और ये किल फीड है, ये वाला बटन है ये किल फीड है यहाँ पर। तो ये सारे बटन्स मैंने ऑलमोस्ट एक्सप्लेन किए आपको। तो ये चीज़ है, दो तीन चीज़ें सिर्फ ऐड है यहाँ पर, वो जो मेन थी आपको मुझे बताने का था वो है कि अल्टीमेट एबिलिटी और लाइक ये वाला बटन अल्टीमेट एबिलिटी एंड ये वाला टैक्टिकल एबिलिटी, जो कि थोड़ा सा डिफरेंस करता है। इतना भी कुछ ऐड नहीं है, सब सेम ही बोल सकते हो आप। तो ये वो सारे बटन्स मैंने एक्सप्लेन करेगा तो ताकि आपको Custom Layout बिल्ड करने में बहुत आसानी पड़े। तो ये एक्चुअली बहुत ईजी था, कुछ एक्स्ट्रा बटन्स नहीं है। लाइक अभी पबजी में बोलोगे तो ऑलमोस्ट पबजी में बीजीएमआई में भी यही यही सब सारे बटन्स है, सिर्फ वहाँ पे पीक एक्स्ट्रा है, पीक के like right peek left peek के बटन एक्स्ट्रा है। तो यहाँ पर बस वही अल्टीमेट एबिलिटी और टैक्टिकल एबिलिटी के बटन्स, दो बटन्स एक्स्ट्रा है यहाँ पर, एक्स्ट्रा भी नहीं बोल सकते हो, लाइक वो एबिलिटीज़ के बटन्स है बस उनके जगह पर। तो ये चीज़ मुझे एक्चुअली बतानी थी, सो ईजी हो सकता है आपको Custom Layout सेट करने के लिए। तो ये चीज़ है। फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय गाइस, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Okay bye guys.